हेलो फ्रेंड्स, आज हमने हलवाई स्टाइल में आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई है और इसे हमने थोड़े से अदरक के लच्छे और हरे धनिया के साथ डेकोरेट किया है। ये खाने में बहुत टेस्टी है और बनाने में भी बहुत इजी है। तो आइए चलते हैं हमने इसे कैसे बनाया। यहाँ पर मैंने सबसे पहले कढ़ाई गर्म होने रखी है और इस साइज़ के हमने गोभी काटे हैं। मैंने इन गोभियों को अच्छे से धो के और इनका पानी निकाल दिया है और अब हम इन्हें deep fried कर लेंगे। इन्हें हम तब तक deep fried करेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन ना हो जाएं। ब्राउन होने तक हम इनको फ्राई करेंगे। ये देखिए, ये थोड़े-थोड़े ब्राउन होना शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी हमें इन्हें काफ़ी फ्राई करना है। इनको फ्राई करने से ये जल्दी भी बनते हैं और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखिए, अब ये फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने जो आलू लिए हैं उन्हें भी बड़ा-बड़ा काट लिया है और ये गोभी निकालने के बाद आप इसमें ही छन्नी में निकाल लें ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। और अब मैंने यहाँ जो आलू लंबे-लंबे काट के रखे थे, आप इस साइज़ के आलू काटें और मैंने इनको गरम तेल में डाल दिया है और इनको भी अब हम तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये बहुत अच्छे से ब्राउन ना हो जाएं। ये सब्ज़ी बनाने में बहुत इजी है और खाने में तो बहुत टेस्टी है। इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। देखिए, हमारे आलू ब्राउन होना स्टार्ट हो गए हैं और अब बस हम इन्हें थोड़ा और ब्राउन करेंगे, हल्का सा, और अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इसको निकालने के लिए हम मैं फिर वही छन्नी का ही उपयोग करूँगी ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ये पाँच मिनट रखा रहेगा तो निकल जाता है सारा ऑयल। और अब मैं इसी कढ़ाई में तेल थोड़ा सा कम करके सबसे पहले ज़ीरा डालूँगी। ज़ीरा के साथ यहाँ पर मैंने चार kali mirchi, एक badi ilichi और एक teejpataa डाला है। साथ ही साथ मैंने बारीक कटे अदरक और लहसुन भी डाले हैं। अदरक लहसुन के साथ यहाँ मैंने दो बड़े प्याज काट के रखे हैं, एकदम fine chopped करे हुए हैं। इन प्याज को मैं डाल दिया है और अब मैं इन्हें थोड़ा सा अच्छे से भून लूँगी। इस प्याज को भी हमें तब तक भूनना है जब तक ये एकदम ब्राउन ना हो जाए। ये शुरू हो गई है, देखिए ब्राउन होना, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा और ब्राउन करूँगी।
ये देखिए, ये अच्छे से ब्राउन हो गई है। अब यहाँ पर मैंने नमक डाला है और इसके साथ हम सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैंने हल्दी डाली है, आ, दो चम्मच के करीब मैंने धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है। अब इन मसालों को हम चला लेंगे और ये मसाले जले नहीं, इसीलिए हम इनमें थोड़ा सा पानी डाल के भूनेंगे। पानी डालने से मसाले बहुत अच्छे से भुन जाते हैं और जलते भी नहीं हैं। ये देखिए, हमने पानी डाल लिया है। अब हमारे मसाले काफ़ी भुन गए हैं और यहाँ पर मैं बारीक, एकदम बारीक कटे हुए टमाटर डालूँगी। आप चाहें तो टमाटर पीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर काट के ही डाले हैं। और अब मैं इन इन्हें अच्छे से मसाले में सेंक लूँगी। नमक डला हुआ है, इसलिए हमारे टमाटर जल्दी पक जाएंगे। ये देखिए, ऑलमोस्ट हमारा मसाला सिक गया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी डाल के और एक बार सेकूँगी, जिससे जो प्याज और टमाटर हैं ये एकदम सॉफ्ट हो जाएं। यहाँ पे मैंने दो टमाटर की tameto puri बनाई है घर में ही, और उस tameto puri को डालूँगी। ये सिर्फ दो टमाटर की बनी है। अब यहाँ पर जो हमने आलू और गोभी फ्राई करके रखे थे, अब हम इन्हें वो डा-, इसमें डाल देंगे। और अब हम इन्हें बहुत ध्यान से चलाएंगे ताकि हमारे आलू और गोभी जो फ्राई किए हुए हैं ये टूटे नहीं। देखिए हमारी सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है। अब मैं इसे पाँच मिनट और भूंजूंगी मद्दी लो फ्लेम पे। और ये देखिए हमारी सब्जी की अब मैं प्लेटिंग कर लूँगी। ये खाने में बहुत टेस्टी बनी है, आप प्लीज़ इसे ट्राई करें और बताएं। Enjoy and bye bye.